Gyan Mantra home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है और आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि किस दिन है दीपावली का पर्व, लक्ष्मी पूजन के शुभ मुहूर्त और लक्ष्मी पूजन की विधि के बारे में। दिवाली का पर्व 24 अक्टूबर 2022 को मनाया जाएगा। उत्साह, उमंग और रोशनी का त्यौहार दीपावली सोमवार को मनाई जाएगी। दिवाली का पर्व कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष के amavasya तिथि को मनाया जाता है। धन की देवी माँ लक्ष्मी के आगमन के लिए इस दिन घर में विशेष सजावट भी की जाती है। दिवाली के दिन संध्या काल में माँ लक्ष्मी के साथ प्रथम पूज्य भगवान गणेश, देवी सरस्वती, महाकाली और कुबेर देवता की पूजा का विधान है। दिवाली अंधकार पर प्रकाश की जीत का पर्व है। प्रदोष काल में घर को दीपों से सजाकर माँ लक्ष्मी की विधि विधान से पूजा की जाती है। दिवाली पर शुभ मुहूर्त और सही विधि से माँ लक्ष्मी की पूजा की जाए तो देवी लक्ष्मी का उस घर में वास होता है और साथ में दोगुना फल भी मिलता है। मान्यता है कि दिवाली की रात देवी लक्ष्मी सबसे ज्यादा कृपा बरसाती हैं। तो आइए जानते हैं कि माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए दीपावली पर किस विधि से उनका पूजन करना चाहिए और क्या है सही मुहूर्त। दीपावली पर लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त है 24 अक्टूबर शाम छह बजकर तिरपन मिनट से लेकर रात आठ बजकर सोलह मिनट तक। अब बात करते हैं माँ लक्ष्मी पूजन की विधि के बारे में। माँ लक्ष्मी वहीं विराजमान होती हैं जहाँ सफाई हो। ऐसे में सूर्योदय से पहले स्नान कर पूरे घर और लक्ष्मी जी की पूजा स्थल पर गंगाजल छिड़क कर उस जगह को पवित्र कर लें। घर को फूलों से सजा लें। मुख्य द्वार पर तोरण लगाएं और शुभ लाभ स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं। शाम के वक्त मां के आगमन के लिए रंगोली जरूर बनाएं। प्रदोष काल में शुभ मुहूर्त में पूजा की चौकी पर लाल कपड़ा बिछाएं और भगवान गणेश, देवी लक्ष्मी माँ और माँ सरस्वती की प्रतिमा स्थापित करें। मूर्तियां इस प्रकार स्थापित करें कि उनका मुख पूर्व या पश्चिम दिशा में ही रहे। कुबेर देवता की पूजा के लिए माँ लक्ष्मी की मूर्ति के सामने चांदी या कांसे की थाल पर रोली से स्वास्तिक बनाकर अक्षत डालें और इसमें चांदी के सिक्के रख दें। चौकी के पास माँ लक्ष्मी के दाएं ओर अक्षत के ऊपर जल से भरा कलश रखें। कलश में आम के पत्ते रखकर एक नारियल के ऊपर मौली बांधकर कलश पर स्थापित कर लें। फिर घी का दीपक लगाकर सभी देवी देवताओं का आह्वान करें। फिर सबसे पहले भगवान गणेश को चंदन का तिलक लगाकर जनेऊ, अक्षत, फूल, दुर्वा अर्पित करें। देवी लक्ष्मी माँ सरस्वती की पूजन करें। रोली, मौली, हल्दी, सिंदूर, मेहंदी, अक्षत, पान सुपारी, कमल का फूल, कलावा, पंचामृत फल, मिठाई, खील, बताशे, इत्र, पंचतंत्र, कौड़ी, नारियल आदि जो भी आपके पास हैं वो अर्पित करें। देवी के दिन माँ काली की पूजा करने का भी विधान है। महानिशा यानी देवी काली की पूजा इस दिन दो प्रकार से होती है, एक सामान्य और दूसरी तामसिक पूजा।
गृहस्थ जीवन यापन करने वाले को सामान्य पूजा ही करनी चाहिए। अब भगवान गणेश और माँ लक्ष्मी के मंत्र ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालले प्रसिद्ध प्रसिद्ध ओम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः का जप करें। माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा पाने के लिए श्री सूक्त पाठ करना उत्तम माना गया है, तो आप भी यही करें। देवी लक्ष्मी का प्रिय भोग खीर और गणेश जी का लड्डू का भोग होता है, तो आप भी उनको यह भोग लगाएं। धूप दीप लगाकर माँ लक्ष्मी की परिवार सहित आरती करें, प्रसाद बांटें और जरूरतमंदों को दान दें। धन में वृद्धि के लिए तिजोरी, बही खाता और व्यापारिक उपकरण की भी पूजा करें और दिवाली की रात घर में 11 से 21 तेल के दीपक जरूर जलाएं। तो यह थी देवी माँ लक्ष्मी की पूजा विधि। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारा channel Gyan Mantra home remedies like, subscribe और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।